अब आप देख रहे हैं एंसी आरबी की रिपोर्ट आ गई जिसमें बिहार पांच्वे स्थान पर हैं हमर साथ राज़त नेत्री कांती सिंग्जी एंसी आरबी की रिपोर्ट जो बता रही है कि बिहार में क्राइम बढ़ गया है और नितीश कुमार कहते हैं सुशाशन ही सु तो जेतना बात कर रह रहे हैं एक टो आज़ देवलप्मेंट की भी बात कह रहे हैं देवलप्मेंट की भी बात देखीएगा तो спас के शकी मामिला में चट्भट पोजिसन पर चले गहें और जिस तरह से चल रहा है चारो और हाकार मचा हुआ है भरशाचार का महौल है किशान मरमाहत है किशान आज बिवस हो रहा है कि हम अपने नाजो का हम क्या करेंगे जिससे कि उनकी पैसे जो आती थी आर्थिक उनकी मजबूती होती थी बेटियों की शादी बच्चों की पढ नहीं है देखा जाए तो भरशाचार उसी तरह से बहन बेटियों के साथ अत्याचार हो रहा है बलतकार हो रहा है आए दिनों घट ना घट रही है प्रसासन के प्रसासन सवाल जवाब कर रहा है बेटी से तो कहता है तुम्हारा भी हस्र होगा दामनी जैसा कि किस तरह के प प्रियो कर रहे हैं तो उस दिन को क्यों नहीं याद कर दूँ कि हमारे हाँ सराप पीने से करीब 31-35 लोगों की जान चली गई थी जो गरीब तबके के लोगते और वो उसको जो चलाने वाला जो ठेखा चलाने वाला था लोग वो मुखमंती के साथ बैठके उनके घर के बेडरूम में उसका तस्वीर आया था इसको आप नहीं कहेंगे क्या सामोहिक बलातकार हो रहे हैं ये घटन तो हमारे समय में तो कभी किसी को देखने को नहीं मिला ये सामोहिक बलातकार क्या हो रहा है ये बहुत बड़ा या प्रा अब कहा जा रहा है जबकि उसके घर के अंदर से जो कोड़ाई हुई थी उसमें नरकंकाल मिलेते उसके फोरेंसिक जाच की गई थी और आज कहा जा रहा है कि उसमें किसी के हत्ते ही नहीं हुई तो क्या ये समोहिक चीज़को आप क्या कहेंगे या परादनी है क्या तो मतलब क्या लगता है सत्ता पक्षि लोग सिफ थेतर लौजी कर रहे है थेतर हो चुपणके नितीष कमार अस्पूशिल कमार मुझी येलोग तो सुरू से ठेतर लौजी पर लगे हुए है हर साल दो करों लोगों को रुजगार देंगे लोगों के खाते में पंदर पंदर लाख आएंगे काला धन लाया जाएगा आतंकवाज से निजात मिलेगा क्या मिला उन समय चीजों को धाकने के लिए सवाल जनता ना करे उसके बाद आप देखिए कितीन तलाग पला है आपने 370 ले आया है अब जा करके आप से यह ले आ रहा है फिर NPR आ रहा है उसके बाद यह तो सिल्सिला बढ़ते चला जा रहा है कि आप लोगों को रुजगार नहीं दे पा रहे हैं तो इन सभी चीजों को ढखने के लिए इस तरह के बड़े पैमाने पर जो वाक्या कर किया जा रहा है नेने सम्विधान को मतलब किया सम्विधान ही खत्रे में पड़ा हुआ है जिस सम्विधान पर सत्ता चलती है कानून चलता है और वोसी सम्विधान को खत्रे में डाला जा रहा है जो भी आवाज उठा रहा है कि देश दुरही है तो क्या हम जो जैन्वीन बात है जो जनता की बात है जनता के जो सारोकार की चीजें है उस पर अगर हम आवाज उठाएंगे तो हम देश दुरह हो जाएंगे तो यह तरह से जो इनका करवाई चल रहा है यह बिलकुल ही खतरन तरीके से चल रहा है समिधान पर खत्रा है लोगों के लोगों को रोजगार नहीं है महीलाएं आज तरस्त हैं कहीं भी एजुकेशन आपका बिल्कुल ठप पड़ रहा है जैनियों का इस्थिति देखिए फिर आपको क्या कहलाता है कि अलिगड़ का अलिगड़ मुस्लिम इन पास में घुजगुज करके जो की सुरक्षे थी जहां गरीब के बच्चे पढ़ते थे उन सभी चीजों को एक तरसे समाप करने की साजिस चल रही है यह जो पूरे देश में विरोगत परदर्शन चल रहा है क्या बिहार हमेशा चेंजेस के लिए जाना रहता है नितीश कि यह जनता की आवाज है और उन्होंने जनता की आवाज को कहा 2020 नितीश हटाओं कांति सिंग थी हमारे साफ तोर पर कहा है कि 2020 में हटाओं नितीश का नारा ये लालू प्रशाद यादव का सिर्फ नहीं है जो बिहार की जनता है वो भी यही चाहती है वहराल 2020 के विधान सब चनौ में कौन किंग बनेगा या आने वाला वक्त बताएग अब बनेरे हेडलाइन्स विहार के साथ अगर आपने हमारे चैनल को तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल सब्सक्राइब करने ताकि तमाम च्छोटी बड़ी क्याब्रे आप तक सबसे जल्दी पहुंच सके